दोस्तों, बात करें तो Apple के iPhone में कौन सा सेंसर है, ये बात Apple ने कई सालों तक छुपा रखी थी। लेकिन Apple के सीईओ मिस्टर टिम कुक ने कंफर्म कर दिया कि Apple के iPhone में Sony का सेंसर है। वो अभी Sony की फैसिलिटी में गए थे चेक करने और ये भी कंफर्म कर दिया कि पूरे डेकेड यानी कि पिछले दस सालों में iPhone के अंदर जो इमेज सेंसर आपको देखने को मिल रहा है, वो Sony उनके लिए यहाँ पे प्रोड्यूस कर रहा है। और यहाँ पे Sony की अल्फा टेक्नोलॉजी का ये लोग यूज करते हैं उसके सेंसर को बिल्ड वगैरह करने के लिए। लेकिन सवाल आता है कि आखिर जो Apple है वो क्यों Sony का इमेज सेंसर यूज कर रहा है? यहाँ तक कि मार्केट में जब आपको samsung का इमेज सेंसर देखने को मिलता है, Sony के ऊपर इतनी क्यों रिलायंस है उनकी। इसके साथ ही Apple जब बोलता है कि हमने इस सेंसर में तक काम किया, नए इमेजिंग सिस्टम में तक काम किया, तो आखिर उसका मतलब क्या होता है? चलिए आज इस video के अंदर पता लगाते हैं। पसंद आए लाइक करो, सब्सक्राइब करो चैनल को अगर नहीं किया है तो। तो बेसिकली बात करते हैं आखिर Sony का कौन सा इमेज सेंसर यहाँ पे यूज कर रहा है। देखो, पहले क्लियर कर देने वाला हूं कि Sony का कोई वैसे इमेज सेंसर यूज नहीं कर रहा है जैसा हमें आमतौर पर मोबाइल फोन्स में देखने मिलता है, जैसे कि I M X seven double six हो गया, कोई I am x series का इमेज सेंसर हो गया, ये सब। बेसिकली क्या करती है Sony तो मल्टीपल इमेज सेंसर्स यहाँ पे डेवलप करती है, लेकिन जब Apple की बारी आती है तो Apple के साथ मिलकर कस्टम इमेज सेंसर ये लोग डेवलप करते हैं, यानी कि ऐसा इमेज सेंसर जो Apple की स्पेसिफिकेशन के हिसाब से बनाया गया है और उसे Apple अपने iPhone के अंदर चलाना चाहती है। वो कोई नॉर्मल 48 या 50 एमपी वाला सेंसर नहीं होता है, इसीलिए देखा जाए तो Sony उसकी मदद करती है। लेकिन अब सवाल आता है Sony ऐसा कर क्यों रही है, क्यों वो Apple के लिए एक सेपरेट इमेज सेंसर यहाँ पे डेवलप कर रही है? देखो, बात यहाँ पर है कि Apple जो है वो Sony का one of the biggest client है, और जब इतना बड़ा क्लाइंट जब इतनी बड़ी रिक्वेस्ट डालता है ना तो उसे वो मना नहीं कर सकते। मतलब एक बात बताऊं, 2021 में अकेले Apple ने 240 मिलियन iPhones को यहाँ पे शिप किया था। ये बहुत बड़ा नंबर है। यहां तक की बात करें तो खुद Sony वाले अपने फोन डिवीजन से इतना पैसा नहीं बना रहे होंगे जितना वो अकेले Sony का इमेज सेंसर बेच बेच के iPhone से कमा रहे होंगे, और ये एक सबसे बड़ी चीज है। तो Apple के हिसाब से वो ट्यूनिंग वगैरह करते हैं। लेकिन बात की जाए तो सेंसर सिर्फ एक हाफ होता है इक्वेशन का, इसके साथ ही बहुत सारी चीजें चलती है, जैसे कि सेंसर अच्छा होना चाहिए, ऑप्टिक्स भी अच्छे होने चाहिए, इसके साथ ही आईएसपी अच्छा होना चाहिए, और इसके साथ ही अगर आप लोगों को पता होगा तो यहाँ पे इमेज की प्रोसेसिंग भी अच्छी होनी चाहिए, क्योंकि इन सब का यूज करके ही आपको एक फाइनली एक अच्छा रिजल्ट यहाँ पे डिलीवर करते हैं। लेकिन बात आती है Apple आखिर Sony के पीछे के, samsung भी तो एक अच्छा इमेज सेंसर बनाती है। वेल, बात यह तो Sony और samsung दोनों काफी अलग गेम खेलते हैं। देखो, Sony और samsung के इमेज सेंसर में कोर डिफरेंस तो अभी मेरे को सिर्फ इतना पता चला कि Sony वाले सेंसर साइज और पिक्सल साइज के ऊपर काफी ज्यादा ध्यान दे रहे हैं, जबकि जो samsung है ना वो नंबर ऑफ मेगापिक्सल पे ध्यान दे रहा है। 108 एमपी या 200 एमपी का जो इमेज सेंसर अभी आप देख रहे हैं वो samsung ने बनाया, और samsung तो 600 मेगापिक्सल पर भी काम कर रही है। यानी कि samsung जो टिपिकल एंड्रॉइड फोन मेकर होता है ना उस जैसे काम कर रही है, जहां पे नंबर ऑफ पिक्सल्स को दिखा के एक मोबाइल फोन को बेचा जा सके, क्योंकि मेजोरिटी एंड्रॉइड फोन्स की दुनिया में इस चीज की रिक्वायरमेंट है, ज्यादा नंबर ऑफ मेगापिक्सल दिखाने के लिए वो कंपनियां यहाँ पे चाहती हैं। लेकिन Sony चाहती है कि सेंसर का साइज बढ़ाओ, जिससे ओवरऑल जो आपका एक्सपीरियंस होता है वो यहाँ पे बेटर कर सके। इवन एक रिपोर्ट से भी पता चला कि iPhone 15 के अंदर कोई स्पेशल टाइप का इमेज सेंसर होगा जो Sony इंप्लीमेंट करेगी iPhone 15 के अंदर।
जिससे उसकी क्वालिटी और ज्यादा एनहेंस हो जाएगी फोटोज और वीडियोस दोनों की। लेकिन देखने वाली बात होगी iPhone 15 जब आएगा तब हम इसके बारे में और बात कर लेंगे, लेकिन फिलहाल ये बात है। लेकिन अगर मैं बात करूं iPhone की तो iPhone अपनी photography और वीडियोग्राफी दोनों के एक्सपीरियंस के लिए जाना जाता है और Apple इन दोनों के ऊपर अपना कंट्रोल रखना चाहती है। और बेसिकली इमेज सेंसर पता है काम किस तरीके से करता है? इमेज सेंसर जो रहता है वो यहाँ पे रॉ डेटा कलेक्ट करता है और रॉ डेटा भेजता है आईएसपी को, जो Apple की बायोनिक प्रोसेसर के अंदर होता है। और उसके बाद ये रॉ डेटा कैल उसके बाद ये रॉ डेटा की प्रोसेसिंग होती है और आपको सामने की तरफ फाइनल इमेज यहां पर देखने को मिलती है। और Apple ये चाहता है कि उसके पास पूरा कंट्रोल हो कि किस तरीके से रॉ डेटा आ रहा है, आईएसपी को हमें किस तरीके से ऑप्टिमाइज करना है, जिससे हमें एक फाइनल जो आउटपुट मिले ना वो परफेक्ट आउटपुट देखने को मिले। देखो एंड्रॉइड कंपनीज भी यही काम करती है, लेकिन कई बार हमने देखा ना एक सेंसर दो अलग अलग फोन में होता है, लेकिन उनके जो रिजल्ट्स होते हैं वो कंप्लीटली डिफरेंट होते हैं। कहीं अच्छी इमेज दे रहा होगा तो कहीं खराब इमेज दे रहा होगा। ये एक ऐसी चीज रहती है कि इमेज प्रोसेसिंग हर आईएसपी के साथ अलग रहती है और बेसिकली एंड्रॉइड में इसीलिए आपको इनकंसिस्टेंट रिजल्ट देखने को मिलते हैं, जबकि एक ही इमेज सेंसर यहाँ पे यूज किया गया। और यहाँ पे Apple क्या चाहती है कि एक इमेज सेंसर का यूज करके आपको परफेक्ट यहाँ पे रिजल्ट देखने को मिले। लेकिन इसके अंदर एक और बात आती है कि हमेशा जो Apple रहती है वो photography पे बात नहीं करती, आज के समय वो वीडियो पर भी बात करते हैं। और हमें पता है iPhone जो रहता है वो वीडियो के मामले में काफी एडवांस है, मतलब iPhone को 8 की वीडियो बनाने की जरूरत नहीं है, लेकिन ओवरऑल जो कलर्स exposure रहता है वो, इसके साथ ही डॉल्बी विजन HDR के अंदर वो वीडियो रिकॉर्ड कर सकता है। और जब HDR डॉल्बी विजन के अंदर रिकॉर्ड कर रहे हो ना वीडियो, तो एक सेट ऑफ स्टैंडर्ड्स होते हैं, उनको यहाँ पे फॉलो करना पड़ता है। और वो चीजें वो हो सकता है Sony के इमेज सेंसर के साथ फॉलो कर पा रहे हो, क्योंकि Sony देखा तो सिर्फ मोबाइल फोन के लिए सेंसर्स नहीं बना रहा, यहाँ पर जो उनके प्रोफेशनल मिररलेस कैमरास होते हैं उनके लिए भी इमेज सेंसर बनाता है और उनके अंदर भी इस टाइप की टेक्नोलॉजी यूज की जाती है। तो वहां से कुछ चीजें निकाल के अपने सेंसर के अंदर डालना, उसके बाद Apple के साथ काम करके यहाँ पे प्रॉपर ऑप्टिमाइज करना, जिससे Apple वाले ऐसी एल्गोरिथम्स वगैरह बना सके जिससे आपको परफेक्ट वीडियो और photography दोनों का एक्सपीरियंस यहाँ पर दिया जा सके। और इसे देख के एक सवाल आता है कि जितना एडवांसमेंट यहाँ हो रहा है तो आने वाले फ्यूचर में क्या हो सकता है। देखो आने वाले फ्यूचर में जो एक चीज जो मेरे को देखने को मिल सकती है वो है एआई का। एआई का एक्चुअली में यूज यहाँ पे गूगल अपने पिक्सल फोन्स के अंदर भी करता है, जैसे कि HDR नेट जब वीडियो रिकॉर्ड कर रहा है HDR में, ऐसे ही Apple भी यहाँ पर एआई का काफी ज्यादा यूज करता है जिससे इमेजेस की क्वालिटी को और ज्यादा एनहेंस किया जा सके। हालांकि जो गूगल है वो Apple जितना एंड टू एंड अभी कंट्रोल यहाँ पे नहीं रख रही है, स्मार्टफोन के मार्केट में थोड़ी सी ज्यादा नहीं है, और जब से पिक्सल 6 के बाद पूरी लाइनअप उन्होंने चेंज करी है तो वो धीरे धीरे काम कर रहा है। और अभी के समय में इतना पता चला है कि जो पिक्सल 7 प्रो आता है उसमें जो 50 एमपी का samsung का इमेज सेंसर है वो लोग वो यूज करते हैं और बाद में सॉफ्टवेयर पोस्ट प्रोसेसिंग का यूज करके वो फोटोग्राफ्स को यहाँ बेटर करते हैं। लेकिन बात यह तो हो सकता है कि गूगल वाले भी Apple के रास्ते पे जो खुद के कस्टम इमेज सेंसर्स के ऊपर काम करें, क्योंकि देखा जाए तो पास्ट के अंदर samsung ने भी कुछ कस्टम इमेज सेंसर बनाए, जैसे कि वीवो के फोन में G N V image sensor आया था, जो जी एन फाइव के अंदर कुछ माइनर चेंजेस उन्होंने कर रहे थे वीवो के हिसाब से, लेकिन कोई मेजर चेंजेस नहीं था, जहां Apple काफी ज्यादा मेजर चेंजेस यहां करती है। इसके साथ ही एआई के बारे में बात करें तो मोस्टली ज्यादातर फोन्स के अंदर एआई एक गिमिक की तरीके से, जहां पे कुछ हद तक वो काम करता है लेकिन बस लगता है कि कलर्स को ओवर सैचुरेट कर रहा है। लेकिन गूगल ने भी इसका काम किया, Apple ने भी इसका काम किया और एआई के अंदर जितना इंप्रूवमेंट हुआ है उसे देख के लगता है कि मोबाइल फोन की फोटोग्राफ और वीडियो की क्वालिटी काफी ज्यादा और एनहेंस हो सकती है फ्यूचर में। मतलब Sony के एक रिप्रेजेंटेटिव का एक स्टेटमेंट था जहां पे उन्होंने ये बोला था कि यहाँ पे मोबाइल फोन के कैमरास आने वाले समय में डीएसएलआर और मिररलेस को भी हरा देंगे। अब उनके कहने का मतलब ये था कि डीएसएलआर और मिररलेस से जब आप फोटोग्राफ लेते हैं तो आप मैनुअल मोड में लेते हैं, सारी सेटिंग सही करनी पड़ती है, उसके बाद जो फोटोग्राफ कैप्चर होगी वो रॉ में होगी, उसके बाद उसको लाइटरूम में जाके एडिट करना होगा और उसके बाद आपको फाइनल रिजल्ट देखने को मिलेगा। लेकिन ये सारा काम अगर एक मोबाइल फोन के अंदर एआई अकेले पूरी तरीके से कर ले तो कितना ज्यादा टाइम सेव होगा और परफेक्ट रिजल्ट आपको देखने को मिल सकता है। बेसिकली ये कहने का मतलब था, ये मतलब नहीं था कि मोबाइल फोन कंप्लीटली रिप्लेस कर देगा डीएसएलआर को, क्योंकि जिन लोग प्रोफेशनल्स होते हैं उनको तो उसकी जरूरत पड़ेगी पड़ेगी, वो लोग एआई के ऊपर हमेशा रिलाई नहीं कर सकते। लेकिन एक कैजुअल यूजर वो चाहता है बस एक बटन दबा के मोबाइल फोन से बेस्ट पॉसिबल शॉट मिले, उस चीज के ऊपर हम काफी तेज से बढ़ रहे हैं। यानी कि आपने मोबाइल फोन को आगे किया, व्यू फाइंडर में पहले दिख गया कि आपकी फाइनल फोटोग्राफ कैसी आने वाली है, उसे बस क्लिक करके यहाँ पे सेव कर लिया और ये सब करने में एक सेकंड से भी कम समय लगा। ये चीज देखा है तो अचीव हो सकती है एआई के साथ, जो अभी के समय में Apple भी काम कर रही है, गूगल भी काम कर रही है, samsung भी इसके अंदर लगी हुई है और कुछ सालों में इस टाइप के एडवांसमेंट आपको देखने को मिलेंगे। लेकिन देखा जाए तो एक बात पता चली कि मोबाइल photography का सीन पिछले कुछ समय में काफी ज्यादा इंप्रूव हो गया है और जहां कंपनियां एक जमाने में इस चीज को इतना ज्यादा सीरियसली नहीं लेती थी, अब वो काफी ज्यादा ले रही है। मतलब Apple अगर कस्टम इमेज सेंसर खुद की डिजाइन कर रही है एल्गोरिथम्स और बाकी सारी कंपनीज भी इसमें काम कर रही हैं, तो लग रहा है कि मोबाइल के अंदर काफी ज्यादा अच्छा और काम हो सकता है camera के टर्म से। मतलब अभी भी मेजोरिटी एंड्रॉइड फोन्स के बारे में बात करूँ ना तो photography के अंदर वो एक अच्छा काम कर लेते हैं, लेकिन वीडियो रिकॉर्डिंग ऐसी चीज जहां पे अभी भी इंप्रूवमेंट होने की गुंजाइश है। उम्मीद करते हैं कि फ्यूचर में और इंप्रूवमेंट हो और वीडियो रिकॉर्डिंग भी यहाँ पर देखने को मिले। बाय द वे ये एक कहानी थी Apple और Sony की और किस तरीके से ये लोग आपस में काम करके बेटर रिजल्ट एक्सपीरियंस देते हैं। बाय द वे इन्फॉर्मेशन आप लोग कैसी लगी, पसंद है लाइक करो, शेयर करो। थैंक यू आपका वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वन के अंदर। Good bye.